दोस्तों, आप ये देख सकते हैं फ़ीड बनके तैयार के हिसाब से आप इसको बना सकते हैं। ये मैं आपको दस किलो का फार्मूला बता रहा हूँ। तो दोस्तों फिफ्टी परसेंट बचत पर। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. कैसे हो? स्वागत है मेरी फिर से एक नई वीडियो में मेरे YouTube channel ROYAL ORGANIC FARM CHANDIGARH। तो दोस्तों, ये आप देख रहे हैं, ये फीड है जो कि हमने बनाई नहीं अभी और मिक्स नहीं करी है। और इसमें क्या क्या सामान डलेगा और कैसे हमको मुर्गियों को देनी है और कितनी एज से मुर्गियों को देना शुरू कर सकते हैं ये। ये दोस्तों आप देख रहे हैं, ये आठ से नौ तरह के फीड है। ये अभी बंद है, मैं आपको खोल के दिखाऊंगा और पूरी डिटेल में बताऊंगा कि ये फीड बनानी कैसे है और क्या क्या यूज़ होएगा और टोटल खर्चा कितने का आएगा आपका। तो दोस्तों वीडियो में एंड तक बने रहिए ताकि आपको ये पूरी जानकारी डिटेल में समझ आ सके। तो दोस्तों आप ये देख रहे हैं, मैंने सारे सेटअप को लाइन से लगा दिया है और ताकि आपको डिटेल में समझ आ जाए। तो दोस्तों ये डिमांड के ऊपर वीडियो बन रही है, काफ़ी व्यूअर्स के कमेंट आ रहे थे कि फीड के ऊपर वीडियो बनाएं। तो ये दोस्तों ये मेरी फीड खुद की बनाई हुई फीड है और ये ऐसी फीड है जिसको आप मिट्टी में भी दे सकते हैं या पत्थर वगैरह पे बाहर फ्री रेंज में फेंकना है, आप इसको नीचे भी ज़मीन पे दे सकते हैं। और इसका फ़ायदा ये है कि ये जो हमारी रेडीमेड फीड होती है जो कि फीडर में ही दी जाती है, लेकिन इसका ये फ़ायदा है कि इसको ज़मीन मिट्टी में भी डाल सकते हैं जो कि मुर्गियाँ उठा के आराम से खा लेती है साफ जगह से। और जो दूसरी है हमारी रेडीमेड फीड, उसको आप अगर मिट्टी में डालते हैं तो वो बिल्कुल ही मिट्टी में मिल जाएगी और मुर्गी ज़्यादा खाएगी तो नीचे से मिट्टी और कचरा मुंह में जाएगा और जिससे कि मुर्गियों को अनेक तरह की समस्या आएगी। तो दोस्तों ये दस किलो का फार्मूला बता रहा हूँ मैं। ये आप एक कुंटल से लेकर दस, एक कुंटल से लेकर और आपकी क्षमता के हिसाब से आप इसको बना सकते हैं। ये मैं आपको दस किलो का फार्मूला बता रहा हूँ। तो दोस्तों पहले नंबर पे हमने लिया ये धान है, ये देखिए ये धान है जो कि जिसके अंदर चावल होता है। और ये दोस्तों ये जौ है, ये जिसके अंदर कनक होता है, ये कनक बोलते हैं जिसे आप, ये देखिए साबुत है ये। और तीसरे नंबर पे हमने लिए है मक्का, और ये लिए हमने सूरजमुखी के बीज, और ये हमारी मिक्स दाल। और ये इसे कई भाषा में तीसी भी बोलते हैं, आपके भाषा में क्या बोलते हैं मैं जानता नहीं हूँ, लेकिन आप ये देख सकते हैं इसे तीसी बोलते हैं और फ्लैक्स सीड भी बोलते हैं इंग्लिश में। और ये हमारी कनक, ये आप देख रहे हैं कनक, इसमें थोड़ी बहुत दोस्तों घुन आएगी, मुर्गियाँ खा लेगी। और ये दोस्तों लास्ट आइटम है बाजरा, और ये हमने साथ में लेना है लाइमस्टोन, जिसे चूना पाउडर भी बोलते हैं। तो दोस्तों इसको कैसे मिक्स करना है ये मैं आपको बताऊंगा।
और कितने कितने क्वांटिटी में लेने हैं वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो ये दोस्तों हमने एक किलो हमने ये धान लिया है और एक किलो हमने ये जौ ली है और तीन किलो हमने ये मक्की ली है और ये फिर से एक किलो हमने सूरजमुखी के बीज लिए हैं और ये एक किलो हमारी दाल है। और ये देख रहे हैं आप, ये ढाई सौ ग्राम फ्लैक्स सीड है जो कि तीसी बोलते हैं इसे, और ये एक किलो कनक ली है और ये दो किलो बाजरा। ये टोटल हमारा दस किलो हो गया है। और दोस्तों ये आप देख रहे हैं चूना पत्थर, ये पचास ग्राम डालूँगा सिर्फ मैं इसमें, लेकिन हमको इधर यूज़ नहीं करूँ, मैं इधर मिक्स नहीं करूँगा, इसको डब्बे में डाल के घुमा दूँगा जहाँ मैं फीड में फीड रखता हूँ। तो दोस्तों ये फीड हम कितनी एज की मुर्गियों को दे सकते हैं, ये हम दे सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये हमने फीड मुर्गी को तीसरे महीने से देना स्टार्ट कर सकते हैं और जब तक आप मुर्गी को रख रहे हैं तब तक दे सकते हैं। तो दोस्तों ये फीड मुर्गियों को आप लेयर मुर्गी को भी दे सकते हैं, जिससे कि आपको प्रोटीन और एनर्जी की मात्रा पूरी मिलेगी, और मुर्गों को भी दे सकते हैं। तो दोस्तों ये ऐसी कोई खास नहीं है इसमें कि आप सिर्फ मुर्गियों को देंगे या सिर्फ मुर्गे मुर्गियों को देंगे। ये दोस्तों मैं हमेशा से शुरू से यही फीड देता हूँ अपनी मुर्गियों को बना के, जो मेरी फ्री रेंज में घूमती है, और ये बहुत ही बेहतरीन फीड है। इसमें से अभी तक मेरे को कोई नुकसान नहीं हुआ है, कोई कंप्लेंट नहीं आई है जिससे कि मुर्गी में अंडा कम हो रहा है या मुर्गी मुर्गे का वजन नहीं बढ़ रहा है। तो दोस्तों ये डबल पर्पस से फीड बनाता हूँ मैं, और ताकि ये आप लोगों को सभी को पता चल सके कि ये फीड बनाने का क्या फ़ायदा है। तो कईयों दोस्तों को, मेरे भाई को रिक्वेस्ट आ रही थी ये फीड फीड के ऊपर वीडियो बनाने के लिए, ये मैं वीडियो बना रहा हूँ, आप देख सकते हैं। मैं मिक्स करके आपको दे के भी दिखाऊंगा, ये एंड तक बने रहिए। तो दोस्तों ये अब गोरी आपको फीड मिक्स करके दिखाएगी। ये गोरी है हमारे फार्म की और यही फीड मिक्स करके दिखाएगी आपको। तो चलिए चलते हैं।
तो दोस्तों ये फ़ीड हमारी मिक्स हो चुकी है और ये बता दूँ कि आपको ये फ़ीड में प्रोटीन, विटामिन, मिनरल की मात्रा पूरी है, जिससे कि मुर्गियों को कभी हमारे को अलग से विटामिन या कैल्शियम देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये दोस्तों आप देख रहे हैं चूना पाउडर, ये पचास ग्राम है। मैं इसमें मिला दूँगा, कब मिलाऊँगा, जिस डब्बे में रखता हूँ मैं उसमें डालने से पहले मिला दूँगा ऊपर से, ताकि ये बाद में थोड़ी थोड़ी मिलती रहे, वरना ये आप देख रहे हैं फट्टा, फट्टे के ऊपर चिपक जाएगा और बाद में मेरे को सफ़ाई करनी पड़ेगी। इसलिए मैंने बाद में मिलाने को बोल रहा हूँ, आप जब चाहे मिला सकते हैं, जैसे आपको कंफर्टेबल है। तो दोस्तों इस फीड के अंदर सारे गुण मिल चुके हैं, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल, जिससे कि मुर्गियों को कभी विटामिन की भी कमी नहीं होगी और ना कैल्शियम का काम करती है। और जब जब मुर्गी इसे खाएगी फीड को, इसमें थोड़ा थोड़ा चिपक जाएगा ये चूना पत्थर और चूना पाउडर है जो, और उसकी मात्रा जो कैल्शियम की मात्रा उसको चाहिए वो पूरी होती रहेगी। तो दोस्तों इस तरह आप अपनी घर पे फीड बना सकते हैं। और एक और दोस्तों लास्ट बात बता दूँ ये आपको, ये साढ़े तीन सौ से लेकर तीन सौ के बीच में आपको आपके एरिया में फीड पड़ जाएगी, जो कि आप फीड वाले से या दाना मंडी में जाके ये सब खरीद सकते हैं अनाज। तो दोस्तों इस तरह आप 10 किलो का फीड बना सकते हैं अपने घर में, जो कि 300 से साढ़े तीन सौ के बीच में पड़ जाएगी। ये मेरे को तीन सौ के बीच, तीन सौ की पड़ी है दोस्तों पूरे के पूरे। और इस तरह मैं अपनी मुर्गियों को फीड देता हूँ। या आज आपको वीडियो बनाने के लिए मैंने कम फॉर्मूला बनाया आपके सामने ताकि आप देख सकें, वरना इतनी जगह नहीं थी जिससे कि मैं आपको एक कुंटल का बना के दिखाऊं। तो अगर आपको एक कुंटल बनानी है तो आप 10 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, गुना कर सकते हैं हर अनाज को, जो कि आपको वैल्यू निकल जाएगी। जैसे मान लो तीन किलो मैंने मक्का लिया था, उस तीन किलो मक्के को आप 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो तीस हो जाएगा। उसी तरह एक किलो धान था, एक किलो कनक था, एक किलो जौ था, तो उसको दस दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो दस दस किलो हो जाएगा। और बाकी जो अलग से सामान ऐड करना, चूना पत्थर, इसको एक कुंटल में हम दोस्तों 500 ग्राम मिलाएंगे, जो कि पूरे की खपत कर देगा। तो इस तरह दोस्तों आप घर पे अपनी फीड खुद की बना सकते हैं। मार्केट का बनी बनाई फीड का जो आपको पड़ेगी वो तकरीबन पचास रुपये से पैंतालीस रुपये किलो तक पड़ेगी, जो कि बहुत महंगी पड़ जाएगी। इस तरह हाफ रेट पे आप ये घर पे खुद फीड बना सकते हैं। ये आपको तकरीबन तीस रुपये किलो तक की पड़ जाएगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो मेरी पसंद आएगी आपको, और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे YouTube channel को, जिससे कि आपको और भी रोचक और दोस्तों आप ये देख सकते हैं फीड बनके तैयार है और ये सारी मुर्गियां हैं। ये अभी मैं डाल के दिखाऊँगा ये। आप कैसे भी फ्री रेंज का एरिया आपके पास, बस ये बाकायदा शर्त होनी चाहिए कि जो एरिया है वो हमारा सूखा होना चाहिए, गिल्ला नहीं होना चाहिए। तो ये गोबर गिराया हुआ है, देखो दोस्तों, ये मैं घेर दूँगा इधर। ये आप देखिए, ये इसमें से सारे चुक के खा लेगी और मिट्टी में भी नहीं मिलेगा, ना इसमें कोई गंद मिक्स होएगा जो इनके पेट में जाएगा। तो इस तरह आप अपनी मुर्गियों को घर में बना बनाया फ़ीड दे सकते हैं फिफ्टी परसेंट बचत पर। मुर्गी पालन से रिलेटेड नई नई जानकारियाँ मिलती रहें। धन्यवाद, जय हिंद।